हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Binod. तो आज हम यहाँ पे देखने वाले हैं कहाँ के gearknob कैसे लगेगा। एक्चुअली क्या है, ये आफ्टर मार्केट है, ऑनलाइन परचेस किया था। gearknob है जैसा कि आप देख रहे होंगे, जस्ट ये gearknob है। तो इसके साथ ये साथ में आता है, ये जो है साथ में आता है, इसका फिटिंग एडजस्टमेंट है जो फिटिंग करेंगे। तो दरअसल हुआ क्या कि ये ओरिजिनल एम जी बी का gearknob था, काफ़ी वजन है इसमें, वजन तो काफ़ी है। तो ये दरअसल हुआ क्या, ये रिवर्स करते समय जस्ट ब्रेक डाउन हो गया और देख सकते होंगे यहाँ पे यहाँ पे टूट गया, देख सकते होंगे। हाँ। तो हम ये gearknob इसलिए लाए हैं लगाने के लिए, तो लगाते हैं। तो दरअसल ये कुछ इस तरह से रहता है, ऐसे इस तरह से फिटिंग रहता है, ये कुछ इस तरीके से फिटिंग रहता है। जस्ट मिनट, हाँ इस तरीके से फिटिंग रहता है। तो ये कवर जो है ये डायरेक्ट यहाँ पे क्लिप वगैरह रहता है, ये सब क्लिप वगैरह रहता है यहाँ पे, ये वाला यहाँ पे क्लिप व्लिप रहता है। तो ये ला डायरेक्ट हम ये जो प्लास्टिक रहता है, ये ला ये जो प्लास्टिक है यहाँ पे जो ये जो क्लिप दिया हुआ है, ये ला से हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं। तो ये हम बाहर कर दिए हैं, ये हम बाहर कर दिए हैं और ये हम निकाल देंगे। ये निकालने के बाद हमको पहले करना क्या होगा, ये निकालना होगा, ये वाला इसकी जगह पे ये वाला फिट होगा, ये जो आप देख रहे हैं ये वाला फिट हो जाएगा। तो ये फिट करने के लिए पहले हमको ये निकालना पड़ेगा। तो ये मेरे ख्याल से बहुत मशक्क़त करना पड़ेगा इसको निकालने के लिए, बहुत मशक्क़त करना पड़ेगा। ये हो सकता है हमको तोड़ के ही निकालना पड़े। तो इसके लिए मैं कुछ जुगाड़ वगैरह लाया हूँ, प्लास प्लास व्लास है मेरे पास। ये Maruti सुजुकी का दो हज़ार नौ top model Z D I diesel engine, diesel engine सब स्टॉक है, आफ्टर मार्केट वाला कोई फंडा नहीं है, सब स्टॉक लगा हुआ है, देख सकते हैं। ये भी पार्किंग में है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमको निकालना पड़ेगा, प्लस है तो फिर हम निकालते हैं, फिर आपको बताते हैं।
हाँ जी दोस्तों, तो ये हो गया अब पूरा फिटिंग होने के बाद। सॉरी मैं आपको दिखा नहीं पाया, बट कुछ नहीं है, यहाँ पे प्लास्टिक रहेगा, वो प्लास्टिक जो आपको दिखाया था वो डायरेक्ट इसमें फिट हो जाएगा। फिट हो जाने के बाद ये gearknob जो है, gearknob ऐसे ही ऊपर से फिट होकर उसको थोड़ा सा पुश कर देंगे तो अपने आप नीचे सरक जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो हम ऐसे करके निकाले थे वो कुछ नहीं है, सिंपल वही ऐसे ही करके कर देंगे और ये फिट हो गया। देख सकते होंगे, पुश करना कुछ नहीं है, प्लास्टिक आइटम है। ये ये निकल गया है, यहाँ से कपड़ा निकल गया है, तो ये कुछ नहीं है। जहाँ सीट बनाते हो वहाँ पे ले जाएंगे तो वो सिल देगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सो, अगर आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो और चाहिए गाड़ी से रिलेटेड तो हमको बताइएगा ज़रूर। Thank you for watching, bye bye.